हेलो दोस्तों, टोने टोटके में आप सबका स्वागत है। आज का विषय है प्यार को लेकर। प्यार करने वाले इंसान जब प्यार करते हैं तो उसमें देखते नहीं है कि वो कौन से कास्ट का है, हिंदू है या मुस्लिम है या अदर कास्ट का है या लो कास्ट का है या कुछ भी है। प्यार तो प्यार ही होता है, क्योंकि प्यार प्यार में ही अंधा होता है, वो जात पात नहीं देखता। अब उस प्यार को कामयाब करने के लिए क्या करना पड़ता है? पहला तो टेंशन ये होता है कि भाई लड़की के घर वाले आपके आपके खिलाफ है, लड़के के घर वाले आपके खिलाफ हैं, और आप एक दूसरे को इतना प्यार करते हैं कि आप सोचते हैं कि भैया हम एक दूसरे के बगैर रह नहीं पाएंगे। तो उस प्यार को कामयाब बनाने के लिए आपको क्या करना है? लड़की के घर वाले अगर राजी नहीं है तो वो लड़की को करना पड़ेगा, लड़के के घर वाले राजी नहीं है तो लड़के को करना पड़ेगा। दोस्तों मैं बताने जा रहा हूं, आप इसे रीड कर लें और उसे नोट कर लें कि आप अपना प्यार बहुत आसान तरीके से अपना सकते हैं, वो भी 24 घंटे के अंदर, उसमें एक मिनट ना आगे ना पीछे। कामयाब नहीं होगा तो आप मुझे गालियां लिख सकते हैं इस कमेंट के अंदर, ये मेरा 100% का दावा है। तो दोस्तों हर इंसान किसी ना किसी से प्यार करता है घर बसाने के लिए, ऐसा नहीं कि टाइम पास के लिए। और उस प्यार के पीछे दुश्मन पड़ जाते हैं, जैसे दुश्मन होते हैं हमारे माँ बाप। अब उनको खुश करने के लिए क्या करना है, अब ये सुन लें दोस्तों। भोजपत्र लेकर आइए, इतना बड़ा भोजपत्र लेकर आइए कि आपकी जो फैमिली सदस्य है उनका नाम उसके ऊपर लिख सके, चाहे वो लड़की का हो चाहे लड़के का हो। इतना बड़ा लेकर आइए और केसर को स्याही बना लें, केसर को आप स्याही बना लें और उस केसर के स्याही को आप लेकर, एक लकड़ी होता है जिसको बोलते हैं नरई, जिसको हम लोग बचपन में पढ़ाई करते थे ना, तो उसका हम लोग पेन बनाते थे, शायद आप लोग को पता होगा। तो उसी लकड़ी का एक पेन बना लें, उसी स्याही से आप अपने माँ-बाप का नाम लिखिए उसके ऊपर। भाई है तो उसका नाम लिखिए, भाभी है तो उसका नाम लिखिए, या आपका कोई दुश्मन है, सारे जितने भी है उस भोजपत्र पे नाम लिखिए आप। और उस भोजपत्र पर नाम लिखने के साथ भोजपत्र के अंदर 7 लौंग लेकर उसे एक धागा लेकर उसे बांध दीजिए। और उसके बाद एक पत्थर ऐसा लीजिए, कम से कम होगा एक पाव के आसपास होगा, उस पत्थर में चारों तरफ आप धागे से लेकर बांध दीजिए आप, और उसे ऐसे तालाब में ले जाके फेंकिए ताकि उस भोजपत्र को लेकर, उस लौंग को लेकर वो पत्थर जमीन पे बैठ जाए। जब वो जमीन पे जाके स्थिर हो जाएगा तो आपके माँ बाप का माइंड स्थिर हो जाएगा, आप जो बोलेंगे वही होगा। अब दोनों तरह से प्यार कामयाब हो जाएगा, एक दूसरे के प्रति प्यार बढ़ जाएगा, आप आराम से अपनी शादी करके सेटल हो सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो से आपको शायद जानकारियां बहुत अच्छी मिल गई। इस वीडियो से आपको अच्छी खासी जानकारियां दे दिया है मैंने। और वीडियो पसंद आया तो इसे कमेंट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much.